तो प्रश्न है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया? ऑप्शन देकर आप आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान है? ऑप्शन देखकर आप आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, भाग नौ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग में नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधान है? ऑप्शन देखकर आप आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, भाग नौ के ए में। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में ग्राम पंचायतों की स्थापना की बात कही गई है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। ऑप्शन देकर आप आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, भाग चार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, अनुच्छेद चालीस। ये प्रश्न आपका कई बार एग्जाम में पूछा गया है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? ऑप्शन देखकर आप आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था नीति निर्देशक सिद्धांतों के अंतर्गत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था का अनुमोदन किस समिति के द्वारा किया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, बलवंत राय मेहता समिति की अनुशंसा पर ही त्रिस्तरीय व्यवस्था का अनुमोदन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? ऑप्शन देखकर आप आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ग्यारहवीं अनुसूची, और यह पंचायती राज प्रणाली से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं को कितने कार्य सौंपे गए हैं?
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, उनतीस कार्य। और ये सभी प्रश्न आपके भारत की पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित हैं और आपके पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित लगभग सिक्सटी प्लस क्वेश्चन हमारे पास मौजूद हैं, जो कि हमारी पूरी पंचायती राज व्यवस्था का निचोड़ हैं। अगर आप चाहते हैं कि वो सभी प्रश्न आपको एक वीडियो में प्रोवाइड करा दिए जाएं तो आप कमेंट कर दीजिए, वरना आपको वो ऐसे ही छोटे-छोटे वीडियो में सभी प्रश्न प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। आप उनको नोट डाउन करते हुए जाइए। तो अगला प्रश्न है, भारत में पंचायती राज अधिनियम कब लागू हुआ? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, भारत में पंचायती राज अधिनियम 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में लागू हुआ, जो कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन है। तो ये आपके पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे और बाकी के सभी प्रश्न आपको छोटी-छोटी वीडियो में प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। और हमारे संविधान से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न हमारे यूट्यूब चैनल shiksha meri dost पर उपलब्ध हैं। आप वहां पर जाकर के प्रश्नों को देख सकते हैं। उसमें सभी महत्वपूर्ण टॉपिक आपको दिए गए हैं और सभी के MCQ क्वेश्चन वहां पर हैं और कुछ वन लाइनर क्वेश्चन भी आपके लिए वहां पर दिए गए हैं। आप जा कर के देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए ताकि हम और से अच्छे अच्छे नोट्स बना सकें। धन्यवाद।